तर नमस्ते शागत है आपका मेरे इस चानल पर हमें सम्मोस में लिक्विड लेना चाहिए हेल्दी ड्रिंक लेना चाहिए तो आज की वीडियो मेरी एक रीक पैसल और हेल्दी र WINL रिस्पी और बनाओंगी चाहिए जिसे की ते सिर शागते हैं से मसाला इतनी हरी धनिया और इतनी पुधीना लेनी है अगर आप इतनी दही लेते हैं तो मैं यहाँ पर चार लोगों के लिए छास बनारी हूं इसलिए मैंने एक बोल दही ली है आपको अगर जादा लेना है तो आपको इसकी कॉंटिटी भी थोड़ी बढ़ानी होगी उसके बाद ह कुछ अद्रक के तुकड़े और दो हरी मिर्च काले नमक में हमने हाफ टीस्पून साधा नमक मिलाया है चाट मसाला लिया है मिक्सी में आपको पीसना है हरी धनिया पुदीन अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी अद्रक और हरी मिर्च इन्हें अच्छी तरह से पीस लेना है उसमें हलका सा नमक डालना है इस तरह से पेस्ट को तयार कर लिया है मैंने दही को भी मतना है जार ले रहे हैं उसके अंदर डाल रहे हैं और इसे एक बार हमें मिक्सी में चलाना है ग्राइंड करने के बाद हमने इसे बड़े बॉल में निकाल लिया है अब मसाला चास जादा थिक नहीं होता इसके अंदर 2 से 3 गलास पानी मिलाएंगे बढ़ा है एक विसमें हम समय भीफ्फून एक टूपीड मेरें 9 प्रुषपून ग्युक्ट्ञ आप पूड़ं को ऐसे अ कि चार लोगों के लिए बना रहे हैं नहीं को दो नमक डालेंगे चाट मसाला डालेंगे यह लगभग 1 टी स्पून है अब हमारा चास रेडी है अब आप इसकी नमक चेक कर लीजिए और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए ज्यादा थिक नहीं है चास इसी तरह का होना चाहिए अब इस मसाले को आप स्टोर करके 3-4 दिन रख सकते हैं चब भी आपको चास बनाना हो इसमें से 1-2 टी स्पून डाले और आपका चास रेडी है तो चलिए चास की प्लेटिंग करते हैं तो चास की प्लेटिंग हमने कर ली है आपको यह चास पसंद आई हो तो इसे लाइक बटन जरूर दबाईएगा और कमेंट सेक्शन में हम कांसी समर रेसिपी चाहिए मैं आपके लिए जरूर बनाऊंगी तब तक के लिए धन्यवाद बाई बाई